अब निवेदन नहीं, नरसंहार होगा, नरसंहार।
नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे bhaiya Ji के तीन दिनों के box office collection, वहीं बात करेंगे Srikanth के सत्रह दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में। तो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम जान लेते हैं Srikanth के सत्रह दिनों के box office collection के बारे में। तो इस फिल्म को डायरेक्ट किए थे तुषार हीरानंदनी। वहीं इस फिल्म में आपको लीड रोल में Rajkumar Rao के साथ अलाया एफ, ज्योतिका और शरद केलकर नजर आए थे। वहीं इसका कलेक्शन देखा जाए तो यहाँ पे तीसरा हफ्ता इसका जो कि चल रहा है और पहले हफ्ते का अगर इंडिया से कलेक्शन देखा जाए तो सत्रह करोड़ पचासी लाख की कमाई की, जो कि इसका जो कि बजट है उसके हिसाब से डिसेंट शुरुआत था। वहीं इसके दूसरे हफ्ते का इंडिया नेट कलेक्शन की बात करें तो तेरह करोड़ पैंसठ लाख की कमाई की। वहीं अगर बात करते हैं इसके पंद्रहवें दिन का कलेक्शन तो पंद्रहवें दिन का कलेक्शन एक करोड़ बीस लाख रहा। वहीं सोलहवें दिन यानी कि इसका सैटरडे का कलेक्शन देखा जाए तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला और दो करोड़ दस लाख की कमाई की। अगर बात करते हैं सत्रहवें दिन यानी कि आज का कलेक्शन देखा जाए तो आज होने वाला है संडे, तो इसका फ़ायदा यहाँ पे देखने को मिलेगा। और कंपटीशन में यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे bhaiya Ji रिलीज हुआ है अभी फ़िलहाल और वो भी ठीक ठाक कलेक्शन करते हुए नज़र आ रही है। तो आज का अगर कलेक्शन देखा जाए तो आज अपने सत्रहवें दिन इंडिया नेट कलेक्शन से तीन करोड़ बीस लाख की कमाई करते हुए नज़र आ रही है। टोटल कलेक्शन देखा जाए सत्रह दिनों में तो यहाँ पे अड़तीस करोड़ हो चुका है। इंडिया ग्रॉस कलेक्शन देखा जाए तो पैंतालीस करोड़ साठ लाख और ओवरसीज यानी कि विदेशों से देखा जाए तो दो करोड़ साठ लाख की कमाई की है। टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन देखा जाए तो यहाँ पे अड़तालीस करोड़ बीस लाख हो चुका है, जो कि इसका बजट है। आपको पता ही होगा कि चालीस करोड़ के बजट में इस फिल्म को बनाया गया है, तो उसके हिसाब से काफ़ी अच्छा कलेक्शन है और भी ठीक ठाक कलेक्शन करते हुए नज़र आ रही है। तो देखते हैं कि इसका जो कि लाइफ टाइम कलेक्शन है कहाँ तक जा पाती है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हम bhaiya Ji के तीन दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में। तो अपूर्व सिंह करकी द्वारा डायरेक्ट की जाने वाली bhaiya Ji, जिसके लीड रोल में आपको Manoj बाजपेयी के साथ विपिन शर्मा और जोया हुसैन नजर आ रही हैं। वहीं इसका कलेक्शन देखा जाए तो अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन से एक करोड़ पैंतीस लाख के साथ शुरुआत की थी। वहीं दूसरे दिन यानी कि इसका जो कि फर्स्ट सैटरडे था, इस दिन का कलेक्शन देखा जाए तो यहाँ पे डिसेंट यहाँ पे जो कि ग्रोथ देखने को मिला, कोई खास यहाँ पे ज़्यादा ग्रोथ देखने को नहीं मिला और एक करोड़ पचासी लाख की कमाई की। वहीं अगर बात करते हैं तीसरे दिन यानी कि संडे का कलेक्शन देखा जाए तो जिस तरह का ऑक्यूपेंसी मिल रहा है इस दिन संडे का दिन यहाँ पे ठीक ठाक यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिल रहा है और दो करोड़ पचहत्तर लाख की कमाई करते हुए नज़र आ रही है। टोटल कलेक्शन देखा जाए तो तीसरे दिन जो कि तीन दिनों का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन की बात करें तो यहाँ पे छः करोड़ हो चुका है। इंडिया ग्रॉस कलेक्शन देखा जाए तो सात करोड़ बीस लाख, ओवरसीज से अभी कंफर्म तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे 60 लाख के आसपास का एक कलेक्शन ओवरसीज से भी है। टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन देखा जाए तो 7 करोड़ 80 लाख हो चुका है, जो कि इसका बजट है 30 करोड़। उसके हिसाब से 3 दिनों का कलेक्शन देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है। और देखते हैं कि आगे चल के कैसा परफॉर्मेंस करती है और अपने बजट को कब तक रिकवर कर पाती है। तो आपको क्या लगता है कि Srikanth और bhaiya Ji में से आगे चल के कौन सबसे अच्छा कलेक्शन करते हुए नज़र आ रही है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसी तरह के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।